Recently press council of India का एक नोटिस आया था जहाँ पे जूनियर translation ऑफिसर की रिक्रूटमेंट की जानी है एक ही वैकेंसी पर, लेकिन वहाँ पर दुविधा ये बनी हुई है कि वो रिक्रूटमेंट जो होगी वो डेपुटेशन पे होगी या फिर डायरेक्ट पे होगी। तो उन्होंने नोटिस में साफ-साफ लिखा है कि हम जहाँ तक है प्रेफरेंस देंगे डायरेक्ट रिक्रूटमेंट को। तो इनका क्वेश्चन पेपर है 2020 की जो रिक्रूटमेंट थी उसका उसका एग्ज़ाम हुआ था 21 मार्च 2021 को। तो आपको बता देते हैं Ssc jht का जैसे एग्ज़ाम होता है ऐसे ही इसका होता है, मतलब वही पैटर्न होता है। हालांकि एसएससी से भी काफ़ी इजी एग्ज़ाम ये मैं कहूँगा इसको, क्योंकि सबसे बड़ी बात ये है, नंबर तीन पे आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा है नो नेगेटिव मार्किंग। और दूसरी चीज़ ये है कि दोनों एग्ज़ाम सेम डे में होते हैं। तो 2015 से पहले Ssc jht का भी ऐसे एग्ज़ाम होता था, पेपर वन और पेपर टू सेम डे में होते थे। तो यहाँ पे 21 मार्च को जो ये हुआ था, ऑब्जेक्टिव है, इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है, लेकिन ये 200 अंक का होगा। डिस्क्रिप्टिव होगा एक घंटे के बाद 2 बजे से 4 बजे तक, वो भी आपका 200 अंक का होगा और वहाँ पे 4 क्वेश्चन होंगे। तो यहाँ पे देखते हैं, सामान्य हिंदी पहले आती है। तो सामान्य हिंदी में <coughs> ये बताते हैं कि आपको क्या करना है, ये रीअरेंजमेंट करनी है। क्वेश्चंस का लेवल आप देख सकते हो, थोड़ा वीडियो को पॉज कर लेना जब आपको ये चेक करना हो। 1 से 10 चलते हैं जी, और आगे अब आ जाते हैं हम 11 से। थोड़ी सी दिक्कत हो रही है, एक सेकेंड। हाँ जी, तो यहाँ पे देखिए 11 से 20 तक आते हैं आपके, ये है आपका रिक्त स्थानों की पूर्ति, और 10 क्वेश्चन ये हो जाएंगे। 21 से 25 तक इन्होंने पर्याय पूछे हैं, क्वेश्चंस का लेवल आप देख सकते हो। इसके बाद फिर आगे आता है आपका 26 से 35 तक, मतलब 10 क्वेश्चन आपके हो जाएंगे विलोम शब्द। उसके बाद फिर 5 प्रश्न आपके हो जाएंगे अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। फिर 10 हो जाएंगे आपके मुहावरे 41 से 50 तक, और उसके बाद 10 हो जाएंगे आपके लोकोक्ति। ये बहुत ज़्यादा है किसी भी एग्ज़ाम के लिए, Ssc jht की तरह भी नहीं है, वहाँ पे तो ओवरऑल ही शायद 10 पूछे जाते हैं मुहावरे और लोकोक्ति, तो ये बहुत ज़्यादा है। आगे फिर आता है जी 61 से 70 तक। अब देखिए 2017 तक ऐसे ही आता था Ssc jht का पेपर भी, मतलब उसमें क्या होता था, जैसे मुहावरे एक साथ पूछ लिए, लोकोक्ति एक साथ पूछ लिए, शुद्ध वाक्य एक साथ पूछ लिए, और आपके रिक्त स्थान एक एक साथ आ गए। लेकिन उसके बाद 2018 से इन्होंने क्या किया कि भाई मुहावरा भी कभी भी आ सकता है, लोकोक्ति आ सकती है, फिर ग्रामर का टॉपिक आ सकता है, फिर आपका रिक्त रिक्त स्थान आ सकता है। तो उसमें क्या होता है ना, थोड़ा स्मार्ट होना ज़रूरी होता है कैंडिडेट का, अदरवाइज़ आपका एक माइंडसेट बन जाता है कि भाई अगले 10 क्वेश्चन जो है वो क्लोज इसके क्लोज टेस्ट तो खैर अलग अलग नहीं कर सकते कि आपके अलग अगले दस क्वेश्चन जो है वो आपके आने वाले हैं ये रिक्त स्थान के, उसके बाद में आपके आने वाले हैं रीअरेंजमेंट के। अब यहाँ पे देखिए दस क्वेश्चन शुद्ध वाक्य के, तो आपका वही माइंड रहेगा। और ऑफलाइन में वैसे भी इजी होता है एग्ज़ाम करने में। आगे फिर इकहत्तर से नब्बे तक आपके पाँच पाँच का एक आएगा आपका अनुच्छेद, मतलब कॉम्प्रिहेंशन चार आएंगे पाँच पाँच क्वेश्चंस के। और फिर आपके आ जाएंगे यहाँ पे इक्यानवे से सौ तक, मतलब एक क्लोज टेस्ट आएगा, ये दस क्वेश्चंस का होगा। अब आते हैं पार्ट टू जनरल इंग्लिश। तो जनरल इंग्लिश में यहाँ पे देखिए दस आएंगे आपके एरर्स के, आएंगे नहीं ये आए थे, ऐसे ही आ सकता है इस बार भी। उसके बाद एक सौ ग्यारह से पंद्रह तक पाँच क्वेश्चंस आपके blank fill in the blanks के हो जाएंगे। फिर आपके हो जाएंगे जी पांच क्वेश्चन यहाँ पे सिनोनिम्स के और पांच हो जाएंगे एंटोनिम्स के इक्कीस से पच्चीस तक। उसके बाद में एक सौ छब्बीस से एक सौ तीस तक आपके हो जाएंगे इडियम फ्रेजेस के। और फिर आते हैं आपके एक सौ इकतीस से एक सौ पैंतीस तक, ये पांच क्वेश्चंस हैं और ये आपके पी क्यू आर एस मतलब रीअरेंजमेंट हो जाएगी। और एक सौ छत्तीस से एक सौ पैंतालीस तक के आपके आते हैं एक्टिव पैसिव वॉइस, दस ये हो जाएंगे, तो दस नरेशन आपकी शायद आएगी। आगे बताते हैं एक सौ छियालीस से एक सौ पचपन तक सेंटेंस इंप्रूवमेंट दस ये हो जाएंगे। और फिर एक सौ छप्पन से एक सौ पैंसठ तक दस क्वेश्चन ये आपके हो जाएंगे नरेशन यानी डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच। इसके बाद आगे चलते हैं, फिर आपका आता है यहाँ पे एक सौ छियासठ से एक सौ पचासी तक दो पैसेज आएंगे, क्लोज टेस्ट होंगे और ये दस दस अंक के होंगे। आज थोड़ी सी समस्या हो रही है यहाँ पे, एक सेकेंड, ठीक है। तो यहाँ पे फिर एक सौ छिहत्तर से एक सौ पचासी मतलब ये दो आएंगे क्लोज टेस्ट, दस दस के हो जाएंगे। और फिर तीन आएंगे आपके कॉम्प्रिहेंशन, ये पाँच पाँच के ये हो जाएंगे, मतलब टोटल पंद्रह के हो जाएंगे। अब आते हैं आगे और ये आ जाता है आपका डिस्क्रिप्टिव। डिस्क्रिप्टिव का आप लेवल देख सकते हो यहाँ पे। इंग्लिश टू हिंदी जो translation है उससे पहले आपको बता देते हैं, चार क्वेश्चन आएंगे, चारों क्वेश्चन पचास पचास अंक के होंगे, टोटल दो सौ का होगा। और ये दो से चार हुआ था, मतलब एक घंटे के गैप में होगा, दो घंटे आपको मिलेंगे। तो यहाँ पे देखिए आपका translation का जो पैसेज है उसका लेवल आप देख सकते हो किस तरीके का है। तो ये प्रेस से ही रिलेटेड है, लीगल आप इसे मान सकते हैं, कोर्ट से रिलेटेड यहाँ पे बातें हो रही हैं। translation आप कर सकते हैं इसका अगर चाहें तो। इसके बाद फिर हिंदी टू इंग्लिश जो translation है उसमें भी कुछ ऐसा ही है, कंप्यूटर इंटरनेट से रिलेटेड है तो इतना मुश्किल नहीं है। यहाँ पे जैसे कंप्यूटर को आप संगणक नहीं कहेंगे, लेकिन ये तो हिंदी टू इंग्लिश करना है तो यहाँ पे कंप्यूटर और इंटरनेट इस तरह के शब्द जो है वो जो के त्यों रहेंगे। और फिर एंड में आते हैं आपके दो ऐसे टॉपिक्स, तो ये भी देख लेते हैं एक बार। अब देख सकते हैं आप उस टाइम पे कोविड नाइन्टीन का दौर था 2021 में, तो role of media during COVID nineteen pandemic या फिर फ्रीडम ऑफ प्रेस। यहाँ पे 600 से 750 वर्ड्स लिमिट थी, एसएससी से थोड़ी ज़्यादा है। उसके बाद में नंबर चार पे फिर दो ऐसे आए थे हिंदी में, मतलब दो में से आपको एक पे एक पे लिखना है। तो बढ़ते वायु प्रदूषण का स्वास्थ्य पर प्रभाव और सोशल मीडिया के कारण पत्रकारिता का बदलता हुआ रूप। तो मतलब अपने से रिलेटेड पूछते हैं भाई, प्रेस है तो प्रेस से रिलेटेड ही पूछते हैं, ये ठीक है इनका लेवल। तो लेवल इतना खास तो मुझे लगा नहीं है यहाँ पे। नेगेटिव मार्किंग तो एटलीस्ट होनी चाहिए, क्योंकि उसमें तुक्के जो तुक्केबाज होते हैं वो उनको थोड़ा सोचना पड़ जाता है, कुछ क्वेश्चंस में रिस्क लेना नहीं चाहते हैं वो, लेकिन यहाँ पे अब नहीं करते हैं तो क्या कर सकते हैं हम। तो ये था आपके सामने प्रेस काउंसिल जेटीओ 2020 का पेपर जो हुआ था 21 मार्च 2021 को। और इसके बाद में अब देखने ये होगा सबसे बड़ी बात कि ये डेपुटेशन पे होता है या फिर डायरेक्ट पे होता है। हालांकि उन्होंने लिखा है कि हम डायरेक्ट पे कोशिश करेंगे लेने की, तो बाकी टाइम बताएगा। और अगर आपका कोई क्वेश्चन पेपर होता है आपके पास है जो हम अवेलेबल नहीं करा पाए हैं, तो आप हमें the English Hindi at the rate Gmail dot com पर भेज सकते हो। उससे क्या होता है, बहुत सारे कैंडिडेट्स की हेल्प हो जाती है, आपकी हेल्प हो रही है तो कल किसी और बंदे की भी हेल्प हो सकती है। तो आप सभी को ऑल the best, और देखते हैं आगे और कौन सी रिक्रूटमेंट आती है, कौन से एग्जाम्स होते हैं।